Hello everyone, Sexual Reproduction in Flowering Plant part इसका 12 है और आज की वीडियो में टॉपिक है एंटोमोफिली। पॉलिनेशन के टॉपिक्स सब बच्चे जब पढ़ेंगे बहुत इंटरेस्टिंग है, सबको बहुत अच्छा लगेगा और थोड़ा इजी भी है, ये समझने में भी अच्छा है। एंटोमोफिली, एंटोमोफिली का मीनिंग इंसेक्ट पॉलिनेशन। इंसेक्ट 80% प्लांट ऐसे हैं, मतलब फ्लावर्स ऐसे हैं जिनमें इंसेक्ट के थ्रू पॉलिनेशन होता है, मतलब टोटल इंसेक्ट के थ्रू पॉलिनेशन बहुत ज़्यादा है। अकेले बीज जो होती हैं, जो हनी बी हैं, वो हनी बी ही काफ़ी फ्लावर्स में पॉलिनेशन करती हैं। तो इंसेक्ट पॉलिनेशन सोचो भाई, इंसेक्ट जाके किसी फ्लावर पर बैठेगा तो क्यों बैठेगा? या तो वो नेक्टर लेगा, पॉलन लेगा, तो यानी कि फ्लावर के पॉलन और नेक्टर को खाने के लिए। और पहले तुमने सेकंड चैप्टर में Sexual Reproduction in Flowering Plant, जो यही चैप्टर चल रहा है, इसका स्टार्टिंग में जो पढ़ा है कि एक एक पॉलन के पास कार्बोहाइड्रेट भी है, जब पॉलन का हम मतलब पूरी स्टडी करते हैं, प्रोटीन भी है, फैट भी है, उसके अंदर मिनरल्स भी हैं, उसकी टैबलेट्स भी बनी हैं। तो इंसेक्ट को बहुत सभी एनर्जी तो पॉलन से मिलेगी, नेक्टर से मिलेगी, ठीक है। तो पॉलन और नेक्टर ये लेने के लिए जब ये फ्लावर्स पर जाते हैं तो उन फ्लावर के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर होने चाहिए, सोचो भाई फ्लावर्स कैसे होने चाहिए, शोई लार्ज होने चाहिए, उनमें फ्रेगरेंस होनी चाहिए। अब कई बार ऐसे होते हैं फ्लावर्स बहुत छोटे-छोटे हैं, तो अगर फ्लावर्स छोटे हैं तो वो ग्रुपिंग में होंगे, जिससे वो कॉन्स्पिशियस दिखाई दें, दूर से ही दिखाई दें। कुछ फ्लावर ऐसे होते हैं जो वाइट कलर के हैं, तो ज़्यादातर मॉथ जो होते हैं, क्योंकि इंसेक्ट पॉलिनेशन में मॉथ है, बीज है, वेस्प है, बटरफ्लाई है, ये सब है, तो मॉथ जो होते हैं अकेले एक ऐसे होते हैं जो नॉक्टर्नल फ्लावर्स के अंदर पॉलिनेशन करते हैं। और जितने नॉक्टर्नल फ्लावर्स हैं तो वो कलर्ड तो है नहीं, वो वाइट कलर के हैं और उनमें बहुत अच्छी फ्रेगरेंस होती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कुछ एक दो करेक्टर्स लिखे हैं कि इंसेक्ट्स आर मोस्ट कॉमन, मतलब most important pollinator, the flowers producing nectar and fragrance with bright colour attract the insects, it is called entomophily. कई बार ऐसा होता है कि फ्लावर के पेटल मतलब अच्छे नहीं होते, छोटे-छोटे होते हैं, पर उनके दूसरे पार्ट जो हैं वो शोई हैं। जैसे किसी सभी बच्चों ने देखा होगा बोगनविलिया की बेल चढ़ा देते हैं, तो बोगनविलिया हमें सुंदर क्यों लगता है? घरों के बाहर बोगनविलिया की बेल चढ़ाते हैं, रोड के मिडिल में जो बना होता है पार्ट बना होता है उसमें भी लगे होते हैं बोगनविलिया, जैसे पानी रोज़ाना नहीं डालना पड़े, 15 डेज़ में पानी, 1 मंथ में पानी डलता है।
क्योंकि डेजर्ट का प्लांट है, पर उसका हमें, हम उस पर किस तरफ से अट्रैक्ट हो रहे हैं, शोई पार्ट क्या है उसका, ब्रैक्ट। तो उसकी जो ब्रैक्ट शोई है, या फिर एक प्लांट होता है यूफोर्बिया पल्चीराइमा, उसकी लीफ इतनी शोई है तो उसकी तरफ अट्रैक्ट होकर इंसेक्ट अपने आप वहाँ जाएगा, पॉलिनेशन होगा, ठीक है। The most common insect insect pollination pollinators क्या क्या होते हैं, मॉथ है, फ्लाइज हैं, बटरफ्लाइज हैं, बीज हैं, बीटल्स हैं। और अभी अभी मैं बता के चुकी हूँ कि मॉथ किस में करते हैं, नॉक्टर्नल में, बाकी सब किस में करते हैं, डायूर्नल प्लांट्स के अंदर जो दिन में फ्लावर खिलते हैं। एडिबल पॉलन, बहुत सारे प्लांट ऐसे भी हैं उसके पॉलन एडिबल हैं, तो जैसे रोज़ा इंडिका गुलाब का हो गया, क्लीमेटिस है, मैग्नोलिया है, मैग्नोलिया चंपा का जो फ्लावर होता है तो इसके पॉलन एडिबल होते हैं, इंसेक्ट इनको खाते हैं। अब कुछ एक चीज़ ऐसी भी है कि कुछ नॉर्मल ठीक है, इंसेक्ट जा रहे हैं, पॉलन लेक्टर को लेकर आ रहे हैं, कुछ इंसेक्ट को इतना पता चल जाता है कि एंथर अब बस्ट होंगे, पॉलन यहाँ से रिलीज़ होंगे, क्योंकि सब में अलग अलग है, किसी में एपिकल पोर के थ्रू होता है, जैसे मान लिया ये एंथर है तो किसी में एपिकल पोर के थ्रू होता है, किसी में ट्रांसवर्स सेप्टम होते हैं, किसी के अंदर लॉन्गिट्यूडनल स्लिट होती है, तो इंसेक्ट को पता होता है, वहाँ पर अपने माउथ को रखते हैं और जैसे ही एंथर बस्ट होते हैं, मतलब ये समझ लो फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तो वो खा ही जाते हैं, कुछ ही बचते हैं जो पॉलिनेशन कर पाएंगे, मोस्टली तो इंसेक्ट खा ही जाते हैं। और दूसरी चीज़ है जो उनकी बॉडी से अटैच्ड होंगे तो जब वही दूसरे फ्लावर पर जाएंगे पॉलिनेशन टेक्स प्लेस। इसके लिए कुछ फ्लावर्स में एडेप्टेशंस भी हो गई हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सभी बुक्स में नहीं मिलता है, मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और एडेप्टेशंस में क्या है कि एक तो होता है टर्न पाइप मैकेनिज्म, या इसका दूसरा नाम है लीवर मैकेनिज्म। सेकंड है fly trap mechanism. Fly trap mechanism इसका डिस्क्रिप्शन है, बाकी दो का एग्जाम्पल ही है कि जो फ्लाई ट्रैप मैकेनिज्म है, एरिस्टोलोकिया एक प्लांट है एरिस्टोलोकिया, इसमें बिल्कुल टोबैको जैसे मतलब गंदे गंदी स्मेल आती है, तो इसमें पॉलिनेशन जो किसके थ्रू होता है, फ्लाइज के थ्रू, इनमें फ्लाइज के थ्रू पॉलिनेशन होता है। या फिर एक है यक्का एंड मॉथ, यक्का में बहुत गंदी स्मेल आती है तो मॉथ जो होता है, मतलब मॉथ, फीमेल मॉथ जो होती है वो यक्का काफ़ी बड़ा है, यक्का की ओवरी में एग लेइंग करती है और बदले में पॉलिनेशन करेगी। तो यक्का के बिना मॉथ नहीं है और मॉथ के बिना यक्का के अंदर पॉलिनेशन नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरा है ट्रैप डोर मैकेनिज्म, ये फाइकस में होता है, अंजीर वगैरह जो होती हैं, गूलर है, अंजीर है, उनमें वेस्प के थ्रू, छोटे जो वेस्प होते हैं वेस्प के थ्रू पॉलिनेशन होता है, तो उसको बोलते हैं ट्रैप डोर मैकेनिज्म। अब हमारे पास है ये टर्न पाइप मैकेनिज्म, या इसको लीवर मैकेनिज्म बोलते हैं। ये सेल्विया फ्लावर का नाम है सेल्विया, सेल्विया के फ्लावर में किसके थ्रू होता है, हनी बी के थ्रू। हनी बी के बारे में एक बात और सुनना है बच्चों को कि हनी बी कलर ब्लाइंड होती है रेड कलर के लिए। रेड कलर के फ्लावर पर कभी भी हनी बी नहीं बैठती। ध्यान से सुनना, रेड कलर के लिए ये कलर ब्लाइंड होती हैं, बाकी ये मोव कलर है, येलो कलर है, पर्पल कलर है, उन पर ये अट्रैक्ट होती हैं। तो यहाँ पर एक ये सेल्विया का फ्लावर है जिसमें ये दो पेटल हैं, ये लार्ज पेटल, ये स्मॉल पेटल। लार्ज पेटल के दो लिप्स बन गए, upper lip, lower lip. Upper lip के अंदर ये part reproductive organs, ovary, style and stigma, stigma sticky है। और यहाँ पर टू पॉलन, इनके अंदर मतलब टू पॉलन ग्रे, ये सॉरी टू इसके अंदर स्टेमन है, एक स्टेमन ये स्टेराइल है और दूसरा स्टेमन जो है वो फर्टाइल है। इसमें जो लार्जर पेटल जिसके दो लिप्स हैं, lower lip act as platform. ध्यान से सुनना, अपर लिप में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है और lower lip act as platform. तो जब भी कोई हनी बी अंदर यहाँ पर नेक्टर ग्लैंड है, हनी बी नेक्टर को लेने के लिए, पॉलन को लेने के लिए जब इस पर बैठती है, जो लोअर लिप है जो प्लेटफॉर्म की तरह एक्ट कर रहा है, तो एकदम जो इसके स्टेमन है वो एकदम बेंट होंगे, इंसेक्ट से टकराएंगे, बस्ट होंगे, पॉलन ग्रेन्स रिलीज्ड। इंसेक्ट को कुछ नहीं मालूम, इंसेक्ट तो नेक्टर लेने के लिए, यानी कि हनी भी तो नेक्टर लेने के लिए आई है, ठीक है। अब जब यही हनी भी फिर किसी दूसरे फ्लावर में जाएगी नेक्टर लेने के लिए, जिसमें कि पहले से ही एंथर बस्ट हो चुके हैं, तो अब स्टिग्मा, जब तक स्टिग्मा इसका रिसेप्टिव सरफेस हो चुकेगी, स्टिकी है, जब स्टिग्मा बेंट होगी तो कुछ पॉलन ग्रेन्स उससे अटैच्ड होंगे, देन पॉलिनेशन टेक्स प्लेस। तो इस टाइप के मैकेनिज्म को क्या बोलते हैं? लीवर मैकेनिज्म, क्योंकि ये लीवर की तरह प्लेटफॉर्म की तरह एक्ट कर रहा है, लीवर मैकेनिज्म या टर्न पाइप मैकेनिज्म, ठीक है। तो ये इंसेक्ट पॉलिनेशन से रिलेटेड ये सारी चीज़ें मैंने तुम्हें बता दी। हनी बी वाला, हनी बी 80% से ज़्यादा जो टोटल इंसेक्ट पॉलिनेशन है तो 80% जो है वो हनी बी करती है, और बाकी मॉथ मैंने बताया नॉक्टर्नल फ्लावर्स में करते हैं, और ये तीन टाइप के एडेप्टेशंस हैं, ठीक है। बा-, बाकी इसमें एक और है स्यूडो कॉपुलेशन का, जो कि वेस्प के थ्रू ऑफिरिस ऑर्किड होता है और उसमें वॉस्प, वेस्प के थ्रू होता है कॉल्पा कॉलेरपा। तो जो ऑर्किड का फ्लावर है उसका एक पेटल में इस तरीके से मार्किंग होती है कि उसका वो पेटल है वो फीमेल वेस्प की तरह दिखाई देता है। तो मेल वेस्प जब उस फ्लावर पे जाएगा कॉपुलेशन के लिए तो कॉपुलेशन नहीं होगा क्योंकि वो तो फ्लावर है। तो ये स्यूडो कॉपुलेशन का एग्जाम्पल है एंड देन पॉलिनेशन हो जाएगा। तो ये एग्जाम्पल मैंने किसका बताया? ऑर्किड का, और ऑर्किड को ऑफिरिस बोलते हैं और वेस्प को कॉल्पा कोलरपा। यक्का मॉथ का मैं बता चुकी हूँ। तो सारा ये जो चीज़ है वो क्या है? इंसेक्ट पॉलिनेशन, ठीक है। तो इसमें काफ़ी सब बच्चों को जानकारी मिलेगी, अच्छी तरीके से इसको पढ़ना और सुनना, ठीक है बेटा। Okay, thank you.